आज हम पाठ एक भाषा, बोली, लिपि और व्याकरण को आगे कंटिन्यू करते हैं। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा व्याकरण किसे कहते हैं, व्याकरण के अंग, साहित्य किसे कहते हैं, साहित्य के कितने रूप हैं, गद्य और पद्य। गद्य के विषय में पढ़ा हमने, गद्य के अंतर्गत कहानी, कथा, पत्र, निबंध आदि आते हैं। अब हम पढ़ेंगे पद्य। पद्य साहित्य किसे कहते हैं? इसे काव्य या कविता भी कहा जाता है। जब कवि अपने शब्दों को छंद, तुक, लय द्वारा व्यक्त करता है तब उसे पद्य साहित्य कहा जाता है। जब कोई कवि अपने शब्दों को छंद, तुक, लय आदि के माध्यम से व्यक्त करता है तो उसे पद्य साहित्य कहते हैं। जैसे उदाहरण दिया है, रहीमन धागा प्रेम का मत तोरो चटकाए, टूटे ते फिर ना जुरे जुरे गांठ पड़ जाए। बुंदेलो हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। देखी सुदामा की दीन दशा, करुणा करके करुणा निधि रोए, पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल से पग धोए। यह कदम्ब का पेड़ अगर माँ होता यमुना तीरे, मैं भी इस पर बैठ कन्हैया बनता धीरे धीरे। इन पंक्तियों में कवियों ने अपने जो मन के भाव हैं उनको छंद, लय, तुक आदि के माध्यम से व्यक्त किया है। पद्य के रूप हैं दोहा, कुंडली, कवित्त, सवैया, पद, सोरठा, छंद से बनी हुई कविता, छंद से मुक्त कविता आदि। पद्य के रूप दोहा, कुंडली, कवित्त, सवैया, पद, सोरठा, छंद से बंद कविता और छंद से मुक्त कविता। जो पद्य साहित्य है इसके प्रमुख कवि हैं कबीर, रहीम, मीराबाई, बिहारी जी, तुलसीदास, सूरदास, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, पंत, निराला, बच्चन, रामधारी सिंह दिनकर, हरिऔध, मैथिली शरण गुप्त, मुक्तिबोध आदि। अब हम इस पाठ के अभ्यास देखते हैं। एक्सरसाइज नंबर वन है, किन्हीं दो राज्यों के नाम लिखिए जिनकी भाषा हिंदी है। आंसर है राजस्थान और उत्तर प्रदेश। राजस्थान और उत्तर प्रदेश इन दोनों राज्यों में हिंदी बोली जाती है। अभ्यास नंबर टू है, गुरुमुखी और रोमन लिपियों में लिखी जाने वाली एक एक भाषा का नाम लिखिए। इसका आंसर है गुरुमुखी पंजाबी भाषा और रोमन अंग्रेजी भाषा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, वैदिक भाषा से हिंदी तक की यात्रा में मुख्य पड़ाव कौन कौन से हैं? इसमें आएगा प्राकृत, संस्कृत, अपभ्रंश, हिंदी, खड़ी बोली। इसमें सबसे पहले प्राकृत भाषा, फिर संस्कृत भाषा, अपभ्रंश, हिंदी, हिंदी की खड़ी बोली। Then question number four, Rajasthan, Rajasthani Hindi की दो बोलियों के नाम लिखिए। राजस्थानी हिंदी की दो बोलियां हैं, एक तो है हाड़ौती और दूसरी है मालवी।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, दक्षिण भारत में प्रयुक्त होने वाली किन्हीं दो भाषाओं के नाम। दक्षिण भारत में प्रयुक्त होने वाली दो भाषाएं हैं तमिल और तेलुगु भाषा, तमिल और तेलुगु। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, व्याकरण का भाषा के साथ क्या संबंध है? व्याकरण मनुष्य को भाषा का शुद्ध और पूर्ण ज्ञान करवाता है। व्याकरण मनुष्य को भाषा का शुद्ध और पूर्ण ज्ञान करवाता है। भाषा और व्याकरण का आपस में घनिष्ठ संबंध है। व्याकरण भाषा में उच्चारण, शब्द प्रयोग आदि के लिए प्रयोग में लिया जाता है। एक्सरसाइज नंबर सेवन है, पश्चिमी हिंदी की किन्हीं दो बोलियों के नाम लिखिए। इसमें है खड़ी बोली और हरियाणवी। पश्चिमी हिंदी की किन्हीं दो बोलियों के नाम खड़ी बोली और हरियाणवी। एक्सरसाइज नंबर एट है, देवनागरी लिपि का विकास किस प्राचीन लिपि से हुआ है? देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ है। देवनागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, तुलसीदास द्वारा रचित विख्यात महाकाव्य का नाम बताते हुए उसकी भाषा भी बताइए। तुलसीदास द्वारा रचित महाकाव्य है रामचरित मानस। वह तुलसीदास तुलसीदास जी द्वारा लिखा गया है, उसकी भाषा है अवधी। क्वेश्चन नंबर टेन है, भारतीय आर्य परिवार की सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? भारतीय आर्य परिवार की सबसे प्राचीन भाषा संस्कृत है।